तो दोस्तों आज हम आपको ले चल रहे हैं महरानी मांके जो की यहाँ पे जैपूर की लास्ट महारानी गाहितरी देवी ने शुरुवात की थी और ये मांकेट इसले भी फेमस है क्योंकि यहाँ पर आपको ओरिजिनल जैपूर कल्चर से रिलेटेड काफी साई चीज़े देखने को मिल जाएगी जैपूरी कुल्च, मकराना, जैपूरी जूती जो की 20 ग्राम की जूती है और साथ ही आपको मिलेंगे यहाँ पर बहुत ही सुन्दर जैपूर के हांडी क्राफ्ट और हांड लूम्ट तो अगर आप भी यहाँ पर जैपूर में आ रहे हैं तो आप महारानी मारकेट जरूर विजट करिए क्योंकि यह कुछी टाइम के लिए खुला रहता है यह सुभा 10 बजे से लेके दोपैर को 2 बजे तक ही खुलता है तो आप जब भी यहाँ पर आए तो पहले महारानी मारकेट विजट करिए और उसके बार अगर आप चाहें तो आप सिटी पैलेज या जलमेल भी देखने जा सकते हैं तो अब आपको लेख चलते हैं हम लोग जैपूर के महारानी मारकेट में जो की इस पूरे कंप्लेक्स में आपको बहुत सारे जैपूर की कल्चर देखने को मिलेंगे और आप यहाँ पर चाहें तो अपने मन पसंद की शॉपिंग दिखर से हेलो न है अपनी चीजों को लेके तो आपको यहाँ पर जो भी चीज़ खईदी उन सब का प्रॉपर सर्टिफिकेशन मिलता है और साथ यहाँ पर प्रॉपर गारेंटी मिलता है तो दोस्तों चली चलते हैं इस महारानी मारकेट के अंदर और करते हैं थोड़े जैपूर के ओरिज करना अलाउड नहीं है हमारे को काफी स्पेशल पर्मिशन के बाद यहाँ पर थोड़ी बहुत शूटिंग करने की पर्मिशन मिली है और तभी हम आपके सामने यह अमेजिंग कंटेंट ला पाए तो इस व्लोग को जरूर एंड तक देखे और इस वीडियो को जरूर शेयर करिए ताकि जैपूर के कल्चर और ट्रेडिशन लोगों तक पहुंच पाए राधा आठ दस साल के बच्चे थे तबका यह कार उनका इट जस्ट लाइक टोई था और इंट्रेस्टिंग बात यह है कि यह गाड़ी जैपूर विंटेज का रेली में पार्टीशिपेट भी है और इसको सतर गाड़ियों के अंदर दस मंस्तान मिला है रेस्टो बोडी इसके टायर पहले लगडी के थे सिरफ इनको चेंज किया गया बाकी एज़ेटी जैए राइट नाउट्स लुकिंग नॉर्मल बट देटाइम पोज रियर एन अरिस्टो क्रेट फेमिली के ने फ हुइtest पानल आंडगाय तो और आप व्यां इनकी आसे में एससे बनाया जारा है और उन्की जारे ह्यां पॉलेशिंग मशी और यहां पर यहां लाप देख से उतिक्र एबनार सिन पानल आस जारता है प्याई है झांता ऑसरतिक स्वालो पालिश है तो यह है पॉलिश करिए जैंग और यह कस्टमाइज बेस पर बनाए जाते हैं और हाथ अब हाथ फिर इनको लेक्लेस में डाला जाता है लखरी पर लख बना हुआ है लखरी को उपलाक बना हैसे चूड़े बनते है लाक की उसको अपने पर अम इस त्टोंस बनाया जाता है सारे स्टोन्स बनाये हैं अभी ना उनको पॉलिश कर रहे हैं यह तो ग्रीन एमरेंड लग रहे हैं और यह कहां से आपको मिला यह पत्थ यह बाहर साथ है अच्छा अच्छा कितने साल से यह स्ट्रोग है 25 यह और आपने कहां से सीकाई अस्ट्रोग है तो आपका फामली जनरेशन से सले आ रहे हैं अच्छा तीक है यह पर पंडित महेश जी से मैंने अपना हाथ इखाया है और ही वह सुपर राइट मतलब आप लिटरली आप सोच सकते कि आप यहां प आपको आपको गाइड भी करेंगे बहुत अच्छा और आपको से स्टोंस पहने वह भी आपको अच्छे से बताएंगे और यह महारानी मार्केट ले अंदर ही है तो यह मार्केट स्पेसिफिकली और थेंटिक चीजों के ले जाने जाता है तो कैसे हम समझ ले कि पंडित ज शर्ट्स ले सकते हैं और ट्रडिशनल प्रिंट के ऊपर है अच्छा ठीक है वेजेटेबल आई है ने चुछा अच्छा अच्छा और हाफ स्लिप चलेगा ने फूल फूल स्लिप्स अच्छा अच्छा और मुर्ण में तो अंच्छा अगर आप्र आ रहा है तो आप जैपुरी जूती भी ले सकते हैं जोकी भाईया भी लेकर आई है मेरे लिए तो यह स्टार्ट होती है सम्वेर अराउंड फोर फिफ्ट्टी तो आप यह देख सकते हैं यह है एक यहां की जूती और जूती तनी सॉप्ट और लेडवेड होती, फॉल्डिंग से उसके नाम से जाना है जाता हूँ यह बीज ग्राम की जूती? अच्छा पानी वगएर हमें पेने की खराब नहीं होगा यह अच्छा इसमें तर्वरोड मिलेंगे, मैं बना राइंगे अच्छा यहां की 20 ग्राम की जूती जिसको पहन के इतनी ज्यादा लाइट वेट है पता भी नहीं चल रहा कि हमने कुछ पहना हुए और इसमें ही भाईया मारको कुछ डिजाइन्स इखा रहे हैं तो यह है इनमें और डिजाइन्स और यह वाशिबल भी है तो आराम से उसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं आपको वो सकते और यह सारे कलर्स हैं इसमें मुधर के का यह अट्थान कष्योच आंगे है इस कि आलए्यान नोग कि पल्णत बहुत सब्सक्राइब हो कपनेशन में लिkung Sieitt प्ल्रॉपर आड़का जबार्ट अट्जा आदे श्ब्स प्रॉपर है ईज सरफी द्ना का सथक्ट इसित पंडरा जाला करना मिलो तो इस तरीके से वोश करो उसको हाँ कुछ भी नभी गड़ेगा आपके सामने कोल्ड कर जाम है यह 450 में है लेकिन यह जो कामल लेदर वाला है यह 1500 का है और यह इतना ज्यादा कमफोर्टेबल है यह पहनने में यह तो मुझे बहुत जादा पसंद आया और य यह जो आप देख रहे हैं यह है 20 ग्राम का जूती जो भी बहुत जादा लाइट वेट है यह जैन स्वारी जूती है यह भी बहुत लाइट वेट है और दिखने में यह उतनी ही सुन्दर है इतनी खुबसूरत है यह उरिजनल फूलो कहीते है इंधन कोई एसेंज कोई के इंकर सुन्म रहते हैं अच्छा सब्सक्राइब अच्छा टीक है अच्छा यह तोले के साफ साथ है और कितने का पड़ जाएगा फिर यह तोले का है दो तोले का सिक्सक्राइब चीक और कुछ गैरेंटी वगरा मिलेगी इसके अच्छा यह तो अच्छा है यह किते का है यह तो फिफ्टी का है अच्छा यह मक्राना बंदा कैसे मक्राना से आते पत्थर कुछ आता है कटाई किसाई और यहीं पर यह डेकोरेशन पाट्स आ रहे अच्छा आपके महारानी बाजार में यह ओरिजिनल जैमस्टोन्स भी खरी सकते हैं विट प्रॉपर सर्टिफिकेशन्स जो की यही पर ही मिलता है और यहां पर आपको बिल्कुल भी इनके ओर इजनाल्टी के ऊपर शक नहीं होगा बिकिस्टे आर वेरी पर्फेट पर्फेट आपका यहां पर कितने साल से यह शॉप है और यह शॉप का नाम किया है अचलिए यह शॉप का नाम है इस और राजस्थाल शुपगा मुद्योग इसे वैससे काफी पुड़ाना है लगा कोटी पाइफ लियर्स के असपा से सबून चुके हैं इसे महारानी बाजार भी कहा हैं यह शॉप की वज़े से यह शॉप कोने के साथ साथ थोड़ी से एक्सपनसव नियुक्ति बट लास्ट लोगर हो तो जो यह शॉप रही है आप अपने यहां इस स्टोर पे आप क्या क्या चीज़े उफर कर रहे हैं आप बाज को इस्युक्ति परोगर हो इसे में रहे हैं अबले कि अजिवरी को बाज यह थोड़ करदे बीजयुक्ति आप बाजयुक्ति रहे हैं ज्याहिए पिर्चे क्रें जमीर पत्तिव??? एक जैंपुर जुम्रुटी के महुत साधा दियुलाइ तियुल deposit re등 एक एक जनहों की आछलिब सेल सिर्ट थे। आप्टे क przysz जैंशति चुल फट रिखे तके कर्पेक्टिवध। अच्छा और जूल्री इसमें जैसे कि आपके यहां पर काफी सारे वराइटी के हैं अब भी जूल्री देख रहे हैं तो फिर आप हर तरीकी के स्टोन्स यहां पर देते हैं और इन सब के ऑथेंटिकेशन के लिए क्या है अच्छा तो अच्छा तो अच्छा तो अगर कोई अगर कोई पालिसे लिए लिकिन एक्षेंच लाइगा अच्छा तो अगर कोई अगर जूल्री है जो अगर हमारी खराब हो रही है तो इसका रिपैर कराने का? मैं खराब होने के अच्छा तो आपके मन बढ दे की अच्छा है और फिर नया लें चाहिए तो अगर करना चाहिए प्रेड कर से तो हाँ है वह है जी दिया एबके सथन्क तो यह आप देख रहे हैं यह है राजामान जिंग और गायत्री देवी यह 1950 का है यह वाली पिच्छुर्स और कैसे यहां पर हाइंड नौटिंग हो रही है कापट की सर आपका नाम क्या है शाबुदिन क्या शाबुदिन तो दोस्तों यहां पर आप आके ना सिफ ऑथेंटिकेट जैपूर की हांड लूमसें हांडी क्राफ्ट्स खड़ी सकते हैं बलकि आप यहां पर शाबुदिन जैसे आर्टेसन से भी मिल सकते हैं और उनको लाइफ हांडी क्राफ्ट्स बनाते हुए भी देख सकते हैं जहां पर आप अप भी देख रहे हैं कि यह किते प्रोफेशनल तरीके से कार्पेट की नौटिंग कर रहे हैं और इस एक पूरे कार्पेट को बनने में कम से कम 6-7 महिने लग जाते हैं तो I would say at the end कि महराणी मार्केट आना is a must visit place जहां पर आपको यहां पर जैपूर की काफी साइच चीज़े देखने को मिलेगी So guys I hope आपको यह व्लॉग काफी अच्छा लगाओ गर आपको अच्छा लगाओ तो do hit the like button, share it with your friends अगर आप इस चानल पर न्यू है तो subscribe के बिना बेलकुल मच जाएए वो जो राल बटन देख रहे हैं ना नीचे उसको ज़रूर subscribe करिए और bell icon को ज़रूर दबाईए ताकि proper notification आपको हमारे हर एक व्लॉग की पहुंचते रहे So guys this is it for this vlog and I hope आपको बहुत ही अच्छा लगा होगा और साथ ही आप हमारे इस सीरीज के साथ जैपूर सीरीज बने रहे हैं और आप आपसे मिलते हैं नए व्लॉग में एक नए जगा पर और एक नए कल्चा को लेके जैपूर के So bye bye be safe